Namskar dosto, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मेरा नाम है Rishi और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बिहार राशन कार्ड आवेदन के बारे में। दोस्तों, कुछ दिन पहले मैंने आपको एक वीडियो बनाकर जानकारी दिया था कि बिहार में राशन कार्ड के लिए आवेदन जो है फिर से शुरू कर दिया गया है। आप अपने RTPS काउंटर के माध्यम से जो है यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, यहाँ पे एक और नोटिस निकल के आ रहा है कि अगर आप RTPS के माध्यम से आवेदन नहीं कर पाते हैं तो आपको आवेदन कहाँ से करना है उसके बारे में जो है यहाँ पे जानकारी दिया गया है। दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि बिहार में राशन कार्ड अगर अभी आप बनवाने जाते हैं तो यहाँ पे जो है कुछ ही समय के लिए आवेदन शुरू होता है और उसके बाद जो है आवेदन बंद कर दिया जाता है। तो इसके लेकर जो है यहाँ पे RTPS काउंटर पे बहुत ही ज़्यादा भीड़ चल रही है, जिसके कारण कि बहुत सारे लोग जो है यहाँ पे आवेदन नहीं कर पा रहे हैं। तो यहाँ पे जो है सरकार ने एक नोटिस जारी किया जिसकी मदद से अब जो है आवेदन एक और जगह पे लिया जाएगा, जिसकी मदद से आपको जो है आसानी से आवेदन आप लोग जमा कर सकते हैं। साथ में दोस्तों यहाँ पे बताया गया कि कौन कौन सा डॉक्यूमेंट आपको वहाँ पे लगाना है, यानी कि कौन कौन सा डॉक्यूमेंट आपको लगेगा अगर आप नया राशन कार्ड के लिए आवेदन करते हैं। तो दोस्तों आपको बता दें कि सिर्फ नया राशन कार्ड के लिए आवेदन नहीं, आप जो है पुराने राशन कार्ड में सुधार के लिए भी आवेदन कर सकते हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए इस वीडियो को, जितना हो सके शेयर कीजिए ताकि और भी लोग को जानकारी मिल सके। चलिए शुरू करते हैं अपना आज का वीडियो। दोस्तों, मैं पेपर कटिंग के माध्यम से आज आपको कुछ जानकारी देने वाला हूं। सबसे पहले आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है एक पेपर कटिंग है जो कि आज ही का है। यहाँ पे दैनिक जागरण का पेपर कटिंग है। यहाँ पे लिखा गया दो दिन में भी नहीं जमा हो रहे फॉर्म खर्च करने पड़ रहे हैं दो तीन सौ रुपये, यानी कि दलालों को जो है यहाँ पे पैसा देकर जो है राशन कार्ड के लिए आवेदन जमा किया जा रहा है। अब दोस्तों आपको बता दें कि दो सौ से पाँच सौ लोग जो है यहाँ पे RTPS काउंटर पर डेली जा रहे हैं और आवेदन दे रहे हैं राशन कार्ड के लिए, जिसके कारण कि बहुत सारे लोग जो है यहाँ पे राशन कार्ड का आवेदन नहीं कर पा रहे हैं। तो इसी के बारे में जो है यहाँ पे पूरा जानकारी दिया गया है कि क्यों राशन कार्ड के लिए आवेदन नहीं हो पा रहा है और किस प्रकार से जो है यहाँ पे आवेदन होगा। साथ में दोस्तों आपको एक और पेपर कटिंग हम दिखाते हैं जो कि हिंदुस्तान का है। दोस्तों यहाँ पे भी आपका वही लिखा गया कि यहाँ पे राशन कार्ड के लिए फॉर्म जमा करने के लिए RTPS काउंटर पर भीड़, यानी कि बहुत ही ज्यादा भीड़ होने के कारण जो है RTPS काउंटर पर आवेदन नहीं हो पा रहा है। अब दोस्तों आपको बताते हैं कि यहाँ पे आपको आवेदन किस प्रकार से जमा होगा, यानी कि एक तो RTPS के माध्यम से आप कर ही सकते हैं, साथ में जो है एक और जगह से आप लोग जो है आवेदन कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे बताया गया कि आज से पंचायत भवनों पर जमा होंगे आवेदन, यानी कि जो आपका पंचायत भवन होता है वहां पे भी आपका जो है राशन कार्ड के लिए आवेदन लिया जाएगा। अब कौन कौन लोग यहाँ पे राशन कार्ड के लिए आवेदन लेंगे और क्या क्या कागजात आपको लगाने होंगे उसके बारे में भी इसी में आपको जानकारी दिया गया है। यहाँ पे बताया गया प्रखंड मुख्यालय में राशन राशन के आवेदन जमा करने के लिए उमड़ी भीड़ को देखते हुए प्रखंड प्रशासन ने मंगलवार को पंचायत भवनों में पर आवेदन जमा करने का निर्णय लिया है। यानी कि दोस्तों यहाँ पे जो है अब पंचायत भवन में भी आपका जो है राशन कार्ड के लिए आवेदन शुरू कर दिया जाएगा। और बहुत सारे ऐसे पंचायत हैं जहाँ पे कि बहुत सारे ऐसे ब्लॉक हैं जहाँ पे कि यह ये प्रॉब्लम आ रही है, यानी कि जो भीड़ है उसका प्रॉब्लम आ रहा है, तो उन सभी पे जो है ब्लॉकों में वहाँ पे जो है उनके पंचायतों में जो है पंचायत भवन पे आवेदन लिया जाएगा।
हालांकि दोस्तों आपको एक चीज़ क्लियर कर दूं कि यहाँ पे जो ये पंचायत भवन में आवेदन लिया जा रहा है ये सिर्फ उन्हीं प्रखंडों के पंचायत भवनों में लिया जाएगा जहाँ पे कि भीड़ इतनी ज़्यादा है कि जो वहाँ आवेदन लोग जमा नहीं कर पा रहे हैं। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि पटना में कुछ जगहों पे हो रहा है, तो इस प्रकार से जो है जहाँ पे आवेदन नहीं जमा हो रहा हो पा रहा है वहीं पे पंचायत भवनों में जो है आवेदन लेना शुरू होगा। अब पंचायत भवन में आवेदन कौन कौन लेगा और किस प्रकार से आवेदन होगा उसके बारे में हम आपको जानकारी देते हैं। यहाँ पे बताया गया पंचायत भवन पर विकास मित्र, कचहरी सचिव और संबंधित पंचायतों के कार्यपालक सहायक के नियम अनुसार आवेदन लेने का निर्देश जारी कर दिया गया है। यानी कि दोस्तों यहाँ पे पंचायत भवन में जो विकास मित्र मित्र होते हैं, कचहरी सचिव होते हैं, संबंधित पंचायत के जो कार्यपालक होते हैं, सहायक होते हैं, उनको जो है यहाँ पे आवेदन लेने के लिए जो है निर्देश जारी कर दिया गया है। अब वो लोग वहाँ पे जो है आवेदन ले सकते हैं। अब दोस्तों आपको बता दें कि अगर आप आवेदन देना चाहते हैं अपने पंचायत भवन में तो आप एक बार पता कर लीजिए कि आपके पंचायत भवन में आवेदन हो रहा है या फिर नहीं। अगर आपके पंचायत भवन में आवेदन नहीं हो रहा है तो आपको जो है RTPS के माध्यम से ही आवेदन करना होगा और आप जो है RTPS के माध्यम से ही आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों बहुत सारे लोग बोल रहे थे कि हम जब अपने RTPS काउंटर पे जाते हैं या अपने ब्लॉक में पता करते हैं तो वहाँ पे बोला जाता है कि नहीं, अभी राशन कार्ड के लिए आवेदन नहीं चल रहा है। लेकिन दोस्तों आपको क्लियर कर दें कि अभी जो है फिलहाल पूरे बिहार में लगभग सभी जिलों में जो है यहाँ पे राशन कार्ड के लिए आवेदन शुरू कर दिया गया है। सभी प्रखंडों में जो है यहाँ पे आवेदन लिया जा रहा है। दोस्तों कुछ प्रखंडों में जो पहले से आवेदन चल रहा था तो हो सकता है कि कुछ प्रखंडों का आवेदन बंद हो गया होगा, लेकिन यहाँ पे लगभग प्रखंडों में जो है आवेदन अभी फिलहाल में कुछ दिनों पहले ही शुरू हुआ है। तो आप लोग जो है आवेदन दे सकते हैं, किसी भी प्रकार का कोई प्रॉब्लम नहीं है। और ऐसा भी नहीं है कि यहाँ पे सिर्फ नया राशन कार्ड के लिए ही आवेदन दीजिएगा, आप जो है सुधार के लिए भी आवेदन कर सकते हैं। अब दोस्तों आवेदन के साथ साथ आपको क्या क्या लगाना है उसके बारे में भी यहाँ पे जानकारी दिया गया है। बताया गया है कि आवेदन पत्र के साथ आवेदन पत्र फोटो, आवेदन पत्र फोटो, बैंक पासबुक और आधार कार्ड ही जमा होगा। यानी कि दोस्तों यहाँ पे अगर आप आवेदन करने जाते हैं तो आपका आवेदन पत्र और यहाँ पे आवेदन आवेदक का जो है यहाँ पे फोटो लगेगा और यहाँ पे बैंक पासबुक और आधार कार्ड ही आपको जो यहाँ पे जमा करना होगा। साथ में यहाँ पे प्रखंड प्रशासन ने एफिडेविट और जनगणना के कागजात से आवेदकों को मुक्त कर दिया है। यानी कि पहले जो है यहाँ पे एफिडेविट लगता था, जिसको हम लोग यहाँ पे बोलते थे कि आपको एक एफिडेविट लगाना होगा, तो अब जो है वो भी लगाना बंद कर दिया गया। अब आपको सिर्फ जो है यहाँ पे आपका आवेदन पत्र जो कि आप पात्रता क या खो होता है उसको आपको लेकर जाना है, अपना फोटो लेकर जाना है अपने परिवार का, और यहाँ पे जो है आपको बैंक पासबुक और आधार कार्ड आपका सभी परिवार को जो है लेकर जाना है और आप जो है वहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपको यहाँ पे पात्रता क या पात्रता पत्र ख जो है यहाँ पे नहीं मिल पाता है तो आपको करना क्या है दोस्तों, यहाँ पे इस वेबसाइट पे आना है। आपको जो गूगल में टाइप करना है वाई टी ऋषि, जैसे ही आप वाई टी ऋषि लिखिएगा आपको जो ये वेबसाइट मिल जाएगा। आपको जो है नीचे आना है, नीचे आने के बाद देख सकते हैं कि बिहार राशन कार्ड अप्लाई 2020, यहाँ पे आपको जो क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद दोस्तों एक पोस्ट ओपन होगा, आपको जो इस पोस्ट के नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद आपको जो है यहाँ पे डाउनलोड का लिंक मिलेगा। आप देख सकते देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है राशन कार्ड फॉर्म पत्र क और यहाँ पे राशन कार्ड फॉर्म पत्र ख यहाँ पे आपको दिया हुआ है। आप जो है को, कोई भी यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप सुधार करवाना चाहते हैं तो पत्र ख लगता है, अगर आप राशन कार्ड के लिए नया आवेदन करना चाहते हैं तो पत्र क लगता है। तो आप जो है यहाँ पे कोई भी रा, राशन कार्ड का आवेदन डाउनलोड कर सकते हैं और इसको जो है आप यहाँ पे प्रिंट करवा कर ले जा सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे बता दें कि ये सारा चीज़ तो यहाँ पे हो गया और यहाँ पे जो है जनगणना का जो पहले कागजात लगता था उससे भी आपको जो यहाँ पे मुक्ति कर दिया गया, यानी कि अब जो आपको जनगणना का भी कागजात यहाँ पे नहीं देना होगा। तो इस प्रकार से दोस्तों आप जो है अभी नया राशन कार्ड के लिए आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों आपको बता दें कि यहाँ पे कोई फिक्स डेट नहीं होता है कि इतना दिन में राशन कार्ड का आवेदन बंद हो जाएगा या इतना दिन तक ही राशन कार्ड का आवेदन चलेगा। राशन कार्ड का आवेदन जो है कुछ ही दिनों के लिए चलता है, कुछ सीमित दिनों के लिए चलता है। तो अगर आप राशन कार्ड में सुधार करवाना चाहते हैं या फिर राशन कार्ड के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो आप जो जल्दी से जल्दी आवेदन कर लीजिए, क्योंकि उसके बाद हो सकता है कि राशन कार्ड के लिए आवेदन नहीं हो। तो I hope दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए इस वीडियो को, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, साथ ही शेयर कीजिए इस वीडियो को ताकि और भी लोगों को जानकारी मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।